जी, जैसे वनडे एग्जाम्स के बारे में अगर हम देखें तो एसएससी, banking और रेलवे के ये वनडे के जो टॉप एग्ज़ाम हैं ये हैं। तो अगर सीजीएल की बात की जाए तो उसमें reasoning का जो टीयर वन का सेक्शन है उसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं। टीयर टू की अगर बात करें तो थर्टी क्वेश्चंस हैं वहाँ पे।
Hello guys, welcome to our talk show. आज हम बात करेंगे मिस्टर आशीष सर से, जो कि Plutus Academy में reasoning फैकल्टी हैं, जिन्हें काफ़ी टाइम से टीचिंग का एक्सपीरियंस है, जो कि एकेडमी में कंटिन्यू टीचिंग करा रहे हैं। तो इनका सब्जेक्ट है reasoning, जिसके बारे में आज हम थोड़ा इनसे डिस्कस करेंगे। So hello sir.
Hello ma'am.
जी सर, कुछ क्वेश्चंस हैं जो स्टूडेंट्स के हैं जिसे वो आज भी फेस कर रहे हैं, तो थोड़ा सा इसके बारे में हम आपसे जानना चाहते हैं। तो सर मैं आपसे फर्स्टली जानना चाहूँगी कि जो वनडे एग्ज़ाम है, एसएससी, बैंक, रेलवे, इन सभी से रिलेटेड जो भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम है, तो इसमें reasoning का कितना वेटेज है और कैसे हम इसकी तैयारी करें कि इसमें बच्चा अच्छा स्कोर कर सके और अपना सिलेक्शन पा सके।
जी। जी, जैसे वनडे एग्जाम्स के बारे में अगर हम देखें तो एसएससी, banking और रेलवे के ये वनडे के जो टॉप एग्ज़ाम हैं ये हैं। तो अगर सीजीएल की बात की जाए तो उसमें reasoning का जो टीयर वन का सेक्शन है उसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं। टीयर टू की अगर बात करें तो थर्टी क्वेश्चंस हैं वहाँ पे। सीएचएसएल में टीयर वन में आपका ये आता है reasoning का सेक्शन। banking में प्री और मेंस दोनों में है। प्री की बात करें तो थर्टी फाइव क्वेश्चंस हैं, ट्वेंटी मिनट में उसको अटेम्प्ट करना होता है और मेंस में फोर्टी फाइव क्वेश्चंस आते हैं banking के सेक्टर में। तो अगर बात की जाए कि प्री और मेंस दोनों के लिए, तो एसएससी की अगर बात करें तो इसमें आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आएंगे, क्योंकि लॉजिक बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, चाहे वो आप चैप्टर्स के अकॉर्डिंग देखें, लॉजिकल reasoning आता है जिसमें स्टेटमेंट, अजम्पशन, कंक्लूजन, इसके क्वेश्चंस ज़्यादा एसएससी पूछता है। banking की बात करें तो सीटिंग अरेंजमेंट और पजल, इन सबसे क्वेश्चंस ज़्यादा बनते हैं। तो जितना प्रैक्टिस किया जाएगा reasoning के सेक्शन में उतना स्कोरिंग है और सबसे अच्छा स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर किसी को स्कोर अपना इन्हेंस करना है, चाहे वो टीयर टू की बात की जाए एसएससी की या मेंस banking की बात की जाए, तो उसके लिए reasoning सबसे बेटर होता है।
ओके, तो सर अ, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे रहेगा कि अ, जैसे बच्चों को अभी तक भी ये कंफ्यूजन है कि बैंक और एसएससी में क्या reasoning का सिलेबस सेम रहता है या फिर दोनों में कुछ डिफरेंस होता है?
नहीं, दोनों में बहुत डिफरेंस है, कुछ नहीं बहुत डिफरेंस है मैम। देखा जाए तो केवल ऐसे टेन चैप्टर्स हैं जो कि एसएससी और banking में कॉमन है, वो भी बेसिक और मॉडरेट लेवल लेकर के। जैसे ब्लड रिलेशन की अगर बात करें तो एसएससी में भी आता है, banking में भी आता है, लेकिन बैंक में ब्लड रिलेशन बेस्ड पजल आता है, जबकि एसएससी में क्वेश्चंस दो तीन लाइन के ही रहते हैं, पॉइंटिंग या इंडिकेटिंग फॉर्म का होता है, कोडेड ब्लड रिलेशन का होता है, पजल फॉर्म के ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस आपको बैंक में देखने को मिलेंगे, एसएससी में नहीं आते। तो एसएससी के सिलेबस में जैसे पेपर फोल्डिंग एंड कटिंग हो गया, ऐसे कई चैप्टर हैं जो कि banking के एग्जाम में नहीं आते। तो दोनों के सिलेबस में डिफरेंस है। एसएससी की बात करें तो एसएससी में क्या है कि चैप्टर ज़्यादा हैं लेकिन आसान है, उनमें प्रैक्टिस ज़्यादा होनी है। banking में चैप्टर्स कम है लेकिन level moderate to high level है, तो उसमें प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी होगी स्टूडेंट को।
ओके, तो सर प्रैक्टिस के लिए कितने क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट होती है कि कितने क्वेश्चंस आप उन्हें देते हैं या किस तरह से आप उन्हें पीडीएफ प्रोवाइड कराते हैं?
हम अपने यहाँ एकेडमी में जो प्रोवाइड करते हैं वो क्लास में पहले एक बार कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस कराए जाते हैं क्लास में। फिर उसके बाद 50 क्वेश्चन का एक पीडीएफ हम लोग देते हैं, उसको क्लास में सॉल्व करवाते हैं स्टूडेंट से एक एक क्वेश्चन उसका। फिर 50 क्वेश्चन का एक दूसरा पीडीएफ देते हैं प्रैक्टिस के लिए, यानी टोटल 100 क्वेश्चंस हर एक चैप्टर में हम प्रैक्टिस करवाते हैं।
ओके, तो स्टूडेंट्स के डाउट्स वगैरह होते होंगे क्लास में जैसे कि आप बताते हैं, तो उन डाउट्स को आप कैसे क्लियर कराते हैं?
जी। डाउट के लिए क्या है, कुछ डाउट्स तो क्लास में ही अगर चैप्टर चल रहा है उसी टाइम पे उनके डाउट्स हैं तो क्लास में हम उसको सॉल्व करवाते हैं। अदरवाइज क्लास के बाद जो टाइम होता है फ्री टाइम या फिर सैटरडे को जो भी होता है डाउट सेशन अरेंज करा करके उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाता है।
ओके, तो सर आप उनके टेस्ट वगैरह भी कराते होंगे, तो टेस्ट आप कैसे कराते हैं? ऑनलाइन कराते हैं, ऑफलाइन कराते हैं?
ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में टेस्ट यहाँ पे हो रहे हैं। सैटरडे ऑनलाइन टेस्ट तो हमेशा होता है और ऑफलाइन टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे सैटरडे को भी हो सकता है या फिर फैकल्टी को जैसे मान लीजिए सरप्राइज टेस्ट लेना है तो सरप्राइज टेस्ट भी ले सकते हैं ऑफलाइन मोड में, दोनों।
ओके, तो सर एक क्वेश्चन और है मेरा आपसे, वो क्वेश्चन ये है कि सर ऐसा क्या है कि reasoning में ही ज़्यादा बच्चा इंटरेस्ट लेता है या reasoning का क्या रोल है एसएससी या बैंक में?
एक्चुअल में reasoning क्या है, लॉजिकल है, इसमें कॉन्सेप्ट कम है लेकिन माइंड से आप सोचते हैं। तो अगर आपको जैसे ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ता, रटना नहीं पड़ता किसी चीज़ को, आप फ्री हैं, आप बैठे हैं, आप कोई एक पजल लिए, मिसिंग नंबर्स लिए, नंबर्स के साथ आप सोच रहे हैं कि नंबर क्या हो सकता है, नेक्स्ट आने वाला नंबर क्या हो सकता है, तो reasoning में इंटरेस्ट है। और 2022 से जब एसएससी सीजीएल ने पैटर्न चेंज किया तो पैटर्न चेंज करके जब reasoning को शामिल किया गया टीयर टू में, नहीं तो इससे पहले मैथ्स और इंग्लिश का ही केवल पेपर होता था टीयर टू का, तो अब तो reasoning आ गया है टीयर टू में भी, तो स्टूडेंट इस वजह से ज़्यादा खुश हैं कि कम पढ़ पढ़ करके हम ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं यहाँ पे।
ओके, सो सर ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि reasoning एक आईक्यू बेस्ड क्वेश्चन है जिसको काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाया गया है, ठीक है?
हाँ,
एंड इससे जैसे कि बाकी अदर सब्जेक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड reasoning काफ़ी इजी है उनके लिए।
ये कह सकते हैं इन शॉर्ट कि अगर आप कम पढ़ के ज़्यादा स्कोर करना चाहते हैं तो reasoning one of the best option.
Okay, thank you so much sir अपना कीमती समय देने के लिए।
Thank you thank you.
सो सर uh, मैं आप सभी को बताना चाहूँगी कि अभी नेक्स्ट वीक हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है Plutus Academy में। सो, आप उससे ज्वाइन कर सकते हैं और reasoning में काफ़ी अच्छा स्कोर पाने के लिए आशीष सर की क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you and YouTube channel पर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं और पा सकते हैं आप सुनहरा मौका Plutus Academy से जुड़ने का।